अविका गौर का कहना है आज के टाइम में एक्टर बनना बहुत आसान है जी हाँ एक एक्टर और एक स्टार के बीच अंतर पर चर्चा सालों से चलिया रही है वहीं एक्टर अविका गौर को लगता है कि शोबिस में कई रास्ते उमिद्वारों के लिए वर्दान साबित हुए है इस बारे में बात करती हुए उन्होंने कहा आज एक अभिमीता बनना आसान है क्योंकि लोगों के पास सोशल मीडिया और दूसरी मीडियम सक पहुच है जहां वे अपना टैलेंट दिखा सकते हैं चाहे रील्स हो या यूट्यूब पर वे दर्शकों तक पहुच सकते हैं डिजिटल प्लेटफर्म पर एड डील्स और फैन इंटरेक्शन्स होते हैं आप पैसा कमा सकते हैं सालों से इंडस्री में होने के कारण भी मानती हैं कि उनके लिए वहां रहना मुश्किल हो जाता है उन्होंने कहा मैं लास्ट में सोचती हूँ चलो इसे हर कोई करता है ये कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन फिर गहराई से ये सही नहीं लगता इसलिए मैं एक कदम फीछे हट जाती हूँ उधारन के लिए उन लिप सिंग रीलो को बनाना कुछ ऐसा नहीं है जो मुझे अभी अपने करियर में करना चाहिए पहले ही दिल के अंत मैं ऐसा लगता हो कि आपको फॉलोवर्स मिलते हैं और एक बार जब आप फॉलोवर्स प्राप्त कर लेते हैं तो अच्छे ब्रेंट्स आपके पास आते हैं अकसर entertainment industry को अस्थिर कहा जाता है क्योंकि अफसर नियमित रूप से नहीं आते लेकिन गौर को लगता है कि industry unpredictable है और किसी को सही option बनाना होगा और उस पर काम करना होगा सही time पर सही जगा पर होना एक ऐसी चीज है जिस पर मैं पूरी तरह से विश्वास करती हूँ फिर भी यहां मेरे लिए कई बार अनिश्चित होता है क्योंकि मैं प्रजेक्स की shooting करती हूँ लेकिन release मैं देरी होती है लोगों को लगता है कि मैं lucky रही हूँ खेर इस खबर में तो बस इतना ही अविका गौर की खबर पर आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा क्या है झाल झाल